नमस्कार, एक बार फिर से हम यहाँ पर आपके समक्ष उपस्थित हैं और आज एक बड़ी खबर के साथ। और बड़ी खबर ये कि स्कूल लेक्चरर का नोटिफिकेशन जो है वो रिलीज हो चुका है, विज्ञापन रिलीज हो चुका है। लगभग 6000 पदों के लिए ये भर्ती परीक्षा आयोजित की जानी है और इंग्लिश की भी अच्छी खासी सीट्स जो हैं वो आ चुकी हैं। जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे 272 के आसपास, उससे कहीं बढ़कर लगभग 70 सीटें जो है वो और उसमें जुड़ करके जो है 342 के आसपास जो है आपके विज्ञापन के अंदर इन सीटों को दिखाया गया है, इन सीट्स को दिखाया गया है। तो सबसे पहले मेरी तरफ से आप सभी अभ्यर्थियों के को जो इस वैकेंसी का हिस्सा बनने जा रहे हैं, जो ये एग्जाम देने जा रहे हैं, जो ये एग्जाम देना चाहते हैं, ढेर सारी बधाई। लंबे समय से हम इस नोटिफिकेशन का वेट कर रहे थे, लंबे समय से आप इस नोटिफिकेशन का वेट कर रहे थे। दोस्तों, इस समय आपके मन में ढेरों सवाल हैं, इतने क्वेश्चंस हैं कि आपको उन प्रश्नों के उत्तर जो है उसकी तलाश है। सबसे बड़ा प्रश्न, सबसे यक्ष प्रश्न जो है वो ये कि इस समय जब आपके समक्ष grade three, grade third, grade second, that is to say third grade, second grade और first grade, school lecturer, senior teacher और तृतीय श्रेणी अध्यापक सभी की वैकेंसी जो आपके सामने है, तो किन विद्यार्थियों को, किन अभ्यर्थियों को, किन कैंडिडेट्स को इस भर्ती का हिस्सा बनना चाहिए, इसकी तैयारी करनी चाहिए। सबसे बड़ा प्रश्न जो इस समय आपके मस्तिष्क में है, इसके लिए जो है मैं ये कहना चाहूंगा, यदि आप इस समय जो है इन तीनों परीक्षाओं को जो वो देखें तो सीधा-सीधा अनुमान जो वो हम लगा पा रहे हैं कि सबसे पहले इस समय रीट एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है वो होगा, जिसकी डेट जो है वो आपकी अनाउंस हो चुकी है, और उसके बाद सेकंड ग्रेड यानी सीनियर टीचर का एग्जाम जो है वो आपका होगा, जो लगभग सितंबर या अक्टूबर के अंदर प्रपोज्ड है। उसके बाद जो है आपका रीट का सब्जेक्ट पेपर होगा, जो लगभग दिसंबर और जनवरी के अंदर जो है वो आपका होगा, और उन सब के बाद स्कूल लेक्चरर का एग्जाम जो है वो आपका होगा। तो मेरा ये मानना है कि यदि आप अनएम्प्लॉयड हैं और लंबे समय से अनएम्प्लॉयड हैं और यदि इस समय आप रीट और ग्रेड टू की तैयारी कर रहे हैं तो उसको आपको जारी रखना चाहिए। लेकिन यदि आप ऑलरेडी जॉब में हैं, ग्रेड थर्ड जो है या सीनियर टीचर जो उसकी जॉब कर रहे हैं, तो आप स्कूल लेक्चरर की तैयारी कर सकते हैं। और इसके साथ साथ यदि आप अनएम्प्लॉयड हैं लेकिन आप पिछली भर्ती में स्कूल लेक्चरर की भर्ती में बहुत कम मार्जिन के साथ जब वो रह चुके थे, तो भी आपको इस भर्ती की तैयारी करनी चाहिए।
या आप पिछले छह महीने से स्कूल लेक्चरर की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपको इस भर्ती के ऊपर अपना पूरा का पूरा ध्यान जो वो लगाना चाहिए, क्योंकि स्कूल लेक्चरर में फर्स्ट पेपर जो है और साथ ही साथ जो आपका सब्जेक्ट का पेपर है, खास करके मैं इंग्लिश की बात कर रहा हूं, उन दोनों को करने में काफी समय जो वो लगेगा और ये आपका सही समय है इसकी तैयारी करने का। यदि एक बार आपने रास्ता चुन लिया है कि मुझे स्कूल लेक्चरर का ही एग्जाम फाइट करना है और मुझे सीधे लेक्चरर जो है बनना है, मुझे सीधे गजेटेड ऑफिसर बनना है और न दाएं देखना है न बाएं देखना है, तो ये भर्ती आपके लिए है। जी हाँ दोस्तों, ये भर्ती आपके लिए है और आप इसकी तैयारी जो वो शुरू कर सकते हैं। लेकिन यदि आप ऑलरेडी ग्रेड टू या रीट का एग्जाम जो है वो तैयारी कर रहे हैं उस एग्जाम की, तो आप उसको करते रहिए और इन सभी भर्तियों में आपको पर्याप्त समय जो है वो मिलेगा, पर्याप्त जो है वो टाइम मिलेगा। तो मैंने आपकी, मैंने सबसे पहले इस प्रश्न का जवाब दिया, कौन इस भर्ती के लिए आगे बढ़े, कौन इस भर्ती की तैयारी करे, जो लंबे समय से इसकी तैयारी कर रहा है, नंबर वन। नंबर टू, जो पिछले एग्जाम में बहुत कम मार्जिन से जो रह चुका है, और नंबर थ्री, जो ऑलरेडी जॉब में है। यदि आप इन तीनों में से किसी एक कैटेगरी में आते हैं तो आप जरूर इसकी तैयारी जो करें। और चौथी कैटेगरी वो होती है जो आपका बताता है, आपका मन करता है, आपका मन कहता है, आपकी इच्छा शक्ति जो है वो अगर जी स्ट्रोंग है, यदि आपकी विल पावर जो है वो स्ट्रोंग है, तो आप किसी भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ ज्यादा सोचना समझना नहीं होता है। एक बार यदि आपने ठान लिया कि जी हाँ मुझे ये काम करना है, तो आप उस काम को कर करके रहेंगे, दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती है। आप यदि आज इस एग्जाम की तैयारी शुरू करते हैं तो आपको खूब समय इसके पेपर के लिए जो मिलेगा, लगभग आठ से दस महीने जो हैं आपको मिलेंगे, जैसा मुझे लगता है। हो सकता है कि मेरा अनुमान गलत हो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आठ से दस महीने आपको मिलेंगे इसके लिए। ये आपके पहले प्रश्न का जवाब था। दूसरा प्रश्न, इसकी तैयारी कैसे करें? दोस्तों, आप जहां भी तैयारी कर रहे हैं, जिस भी जगह से तैयारी कर रहे हैं, सब अच्छे टीचर्स होते हैं, सब जगह बढ़िया होती हैं। एक बात आप अपने मन में बिठा लें, हर बार की तरह फिर मैं कहूंगा, यदि आप टेस्ट सीरीज का पार्ट नहीं है और रेगुलर टेस्ट सीरीज का पार्ट नहीं है, रिगरस प्रैक्टिस जो है आप नहीं कर रहे हैं, तो आपका चयन नहीं होगा। आप कितने भी बड़े बुद्धिमान हो सकते हैं, आप कितने भी स्मार्ट हो सकते हैं, गॉड गिफ्टेड चिल्ड्रन हो सकते हैं, चाइल्ड हो सकते हैं, लेकिन आपका चयन नहीं होगा। आप चाहे कितने भी बड़े अध्यापक से क्यों नहीं पढ़ रहे हैं, आप चाहे कितने छोटे मोटे मेरे जैसे अध्यापकों से क्यों न पढ़ रहे हैं, आपका चयन जो है वो नहीं होगा जब तक कि आप रिगरस प्रैक्टिस नहीं करेंगे। और रिगरस प्रैक्टिस से हमारा मतलब, हमारा तात्पर्य, हमारा अभिप्राय यही है कि यदि मैकबेथ भी अगर जो आपने पढ़ना है तो कम से कम सात आठ बार पढ़ना है टेक्स्ट, है ना, एक एक शब्द, एक एक लाइन जो हो। एज you like it भी पढ़ना है तो आपको बहुत बार इसको पढ़ना है। That is called rigorous rigorous practice. बहुत ज्यादा प्रैक्टिस जो वो चाहिए होती है कि आपके पास, है ना, हर तरह के प्रश्न जो है, हर तरह के क्वेश्चन जो है उसको करने का तरीका हो, उसको करने का सलीका हो, उसको करने की मेथडोलॉजी हो। और सबसे बड़ी बात, कंटेंट जो है वो आपका बहुत ज़्यादा पावरफुल जो होना चाहिए, कंटेंट जो है वो बहुत ज़्यादा आपका जो है वो शानदार जो है वो होना चाहिए। यदि आप इस तरह के एग्जाम में जहां लाखों विद्यार्थी बैठते हैं और कुछ सौ सीटें जो वो रहती हैं उसकी तैयारी कर रहे हैं। मैं फिर कहूंगा कि यदि आप इस परीक्षा में सफल होना चाहते हैं और मुझसे पूछेंगे, है ना, मुझसे पूछेंगे, क्यों पूछेंगे? जी हाँ, हमने पिछली स्कूल लेक्चरर्स की दोनों भर्तियों में, तीनों भर्तियों में जो है हमने बहुत अच्छे सिलेक्शंस दिए। अगर जी मैं पिछली भर्ती की बात करूं तो हमने जो है कुल 61 कैंडिडेट्स की लिस्ट जो है वो जारी की थी with photo and with roll number, और रैंक आप सबको मालूम है। सेकंड रैंक, उसके बाद सेवेंथ रैंक, उसके बाद टेंथ रैंक और उसके बाद इलेवेंथ रैंक, है ना, ये सब रैंक जो है, और 20 के अंदर 20 students all over the Rajasthan, और उन 20 में से लगभग सात बच्चे जो वो हमारे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि इतने सारे बच्चे जो हैं और 61 सिलेक्शंस जो हैं वो हमने जो वो दिए। शायद ही कोई ऐसा इंस्टीट्यूट होगा जो अपने रिजल्ट को इतने फेयरली जो है वो आपके साथ डिस्कस करता होगा। आप इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर हमारे पिछले SCHOOL LECTURER EXAMINATION के जो रिजल्ट्स हैं, बाकायदा रैंक, बाकायदा फोटोग्राफ और बाकायदा आपको हर डिटेल, नेम, फादर नेम, हर तरह की डिटेल आपको जो वो मिलेगी। यदि हम वास्तव में जो इतने सारे सिलेक्शंस जो वो दे पा रहे हैं, न केवल SCHOOL LECTURER EXAMINATION में बल्कि सीनियर टीचर एग्जाम में, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत एक्सपर्टीज तो हमारे अंदर भी है। हम जानते हैं कि इस परीक्षा को कैसे क्रैक किया जाता है। यदि कोई इंस्टीट्यूट, यदि कोई टीचर जो है 10 में से 3 रैंक जो है और उसके बाद 20 में से 7 बच्चे जो हैं उन बच्चों को आपके समक्ष जो है वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर रहा है, तो इसका मतलब, ठीक है, आप जो है जरूर कह सकते हैं कि हमसे बेहतर कोई नहीं जानता कि तैयारी कैसे करनी है। पढ़ाने वाले, पढ़ने वाले हमसे बेहतर खूब हैं, लेकिन अगर जो स्ट्रेटेजी की बात होगी, प्लानिंग की बात होगी, तो सबसे पहले जो है वो आपको G-HELP का नाम लेना पड़ेगा। वो हम नहीं, हमारे रिजल्ट्स जो है वो कहते हैं।
पहला प्रश्न, किसकी तैयारी करें या इस परीक्षा की तैयारी कौन करे? दूसरा, आपकी मेथडोलॉजी क्या हो, आपका तरीका क्या हो, आप सिर्फ टेस्ट के जरिए, रिगरस प्रैक्टिस के जरिए इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। और यदि आपको लगता है कि मैं बहुत अच्छा विद्यार्थी हूं और यदि आपको लगता है कि मैं बहुत अच्छे अध्यापक से पढ़ रहा हूं, ठीक है, सिलेक्शन को आप मत एक्सपेक्ट करिए। आप पढ़ रहे हैं, अच्छा पढ़ रहे हैं, आप कंटेंट तैयार कर रहे हैं, करते रहिए, ईश्वर आपके साथ हैं, हमारी दुआएं आपके साथ हैं, आप जरूर सफल होंगे। लेकिन यदि वास्तव में आपको सफल होना है और हर हालत में, हर हाल में होना है, है ना, तो निश्चित तौर पर आपको किसी न किसी टेस्ट सीरीज का, हमारी नहीं, किसी न किसी टेस्ट सीरीज का आपको पार्ट बनना पड़ेगा। याद रखना पड़ेगा, एक बार सिलेबस करने से कुछ नहीं होता, तीन बार, चार बार और कई बार पांच पांच छह छह बार भी ये सिलेबस आपको कवर करना पड़ सकता है। That is called rigorous practice. तीसरा और सबसे अहम प्रश्न जो है, हम G-HELP से कैसे जुड़े या G-HELP हमारी मदद इस संदर्भ में कैसे कर सकता है। दोस्तों, आप G-HELP जो है उसका लाइव कोर्स जो है वो आ, आ, देख सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। G-HELP जो है आपको लाइव कोर्स जो है वो उपलब्ध करवाता है, ऑनलाइन कोर्स जो उपलब्ध करवाता है। और इस समय हमने जो कोर्स जो है वो लॉन्च किए हैं वो दो तरह के हैं। पहला जो फुल कोर्स है जिसमें आपको कंप्लीट इंग्लिश, जिसमें ग्रामर, लिटरेचर और साइकोलॉजी तीनों चीजें जो है वो ऐड करके और आपको एक कोर्स दिया जा रहा है। इस कोर्स में 70% के करीब जो है वो रिकॉर्डेड क्लासेस हैं और 30% प्रतिशत के करीब, 30% जो है, 30% के करीब जो है वो आपकी लाइव क्लासेस जो है वो रहेंगी। आप ये 30% लाइव क्लासेस जो है जिसमें mainly Macbeth, as you like it और जो आपके नॉवेल्स जो हैं उनको डिस्कस किया जाएगा, आप उनको देख सकते हैं। और रिकॉर्डेड क्लासेस में वहां पर आपको लगभग हर मुश्किल टॉपिक जो है आपको मिलेगा। आपको the Wasteland से लेकर के, वैरायटीज ऑफ लैंग्वेज से लेकर के, एसेज से लेकर के, पोइट्री से लेकर के हर चीज वहां पर मिलेगी और कुछ अलग अंदाज में, कुछ उम्दा तरीके से जो है वो आपको वो मिलेगी, है ना। तो आप उस कोर्स को जो है वो परचेज कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि सिर्फ हम लाइव जो सेशंस हैं उनका हिस्सा बने तो वो भी आप काम कर सकते हैं। लेकिन आप एक बात याद रखें कि एक बार आपका उस सिलेबस के गो थ्रू होना बहुत ज़्यादा जरूरी है और ये तभी संभव है जब आप पूरा का पूरा सिलेबस जो है उसको जल्दी से जल्दी कवर करके और कंप्लीट टेस्ट सीरीज जो है उसका पार्ट बन सकें। ऐसा आपको करना होगा, क्योंकि यदि आप लाइव सेशंस जो है उनका इंतजार करते रहेंगे तो शायद आपको इसमें छह महीने भी लग जाएंगे। लेकिन यदि आप रिकॉर्डेड सेशंस जो हैं उनका उनको आप देखेंगे तो हो सकता है कि आप दो महीने में भी पूरा सिलेबस अपना कर लें।
बहुत ही रीजनेबल प्राइस जो रखा गया है, आप इस कोर्स को जो वो परचेज कर सकते हैं। आप सिर्फ लाइव भी परचेज कर सकते हैं और रिकॉर्डेड प्लस लाइव भी परचेज कर सकते हैं। फिर कहूँगा जाते जाते दोस्तों, स्कूल लेक्चरर एग्जामिनेशन जो है अपने आप में एक बहुत बड़ा एग्जाम है। मैं आप सभी को इस एग्जाम के अंदर पार्टिसिपेट करने की के लिए जो है वो ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं और इसके साथ साथ बस सिर्फ इतनी सी बात कहना चाहूँगा कि इतना काम करना पड़-, पड़ेगा आपको, यानी बहुत ज़्यादा काम आपको करना पड़ेगा, चाहे वो फर्स्ट पेपर है और चाहे वो आपका इंग्लिश है। खूब काम करना पड़ेगा, रिगरस प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और आप करेंगे और आप कर लेंगे और हर हाल में कर लेंगे, ये मेरा विश्वास है। यदि आपने ठान लिया है, यदि आपने मान लिया है, यदि आपने जान लिया है तो आप इसको करेंगे। और निश्चित तौर पर एक बात आप जो है वो यकीन रखिए इस बात पर कि यदि आपने ठान लिया कि मुझे करना है तो आपको कोई रोक नहीं सकता है, दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती है। आपको बड़े आराम से, बड़े प्यार से जो है वो इस रास्ते की शुरुआत करनी है और कुछ इस तरह, इस तरह से जो अपना काम करना है कि असफलता की कोई गुंजाइश जो है वो बचे ही ना। मैंने अपने संक्षिप्त वीडियो में तीन प्रश्नों का उत्तर दिया। किन विद्यार्थियों को तैयारी करनी चाहिए, नंबर दो कैसे तैयारी करें, और नंबर तीन G-HELP से कैसे जुड़े। मैं एक नंबर जो है वो यहाँ पर बोल रहा हूँ, आपको किसी भी स-, तरह की सूचना, चाहे वो ऑफलाइन क्लास की हो चाहे वो ऑनलाइन क्लास की हो, यदि कोई सूचना आपको चाहिए तो आप इस नंबर पर nine five two one four two eight one two eight इस नंबर पर आप कॉल करें। Nine five two one four two eight one two eight, पिचानवे दो सौ चौदह अट्ठाईस एक सौ अट्ठाईस, इसके ऊपर आप कॉल करें और आपकी सारी की सारी क्वेरीज जो हैं उनका उत्तर जो है वो इस नंबर के द्वारा आपको दिया जाएगा। एक बार पुनः आप सभी को स्कूल लेक्चरर विज्ञापन जो है उसके आने की ढेर सारी बधाई, शुभकामनाएं। लग जाएं अपने काम पर और दिखा दें कि आप किसी से कम नहीं हैं। दिखा दें अपने जोश के जरिए कि आपने यदि किसी चीज को, किसी काम को करने का ठान लिया है तो आप उस काम को करके रहेंगे। दोस्तों, will power जो है, इच्छा शक्ति जो है वो बहुत बड़ी चीज होती है। सबसे पहले आपको मानना पड़ता है, सबसे पहले आपको ठानना पड़ता है, सबसे पहले आप अपने अंदर जो है कि उस आदमी को जगाइए जिसको सफल होना है, जिसके अंदर सफल होने की इच्छा है, उसको जगाइए और उसके बाद अपने काम में लग जाइए। जिन जिन लोगों ने आज तक आपके ऊपर शक किया है, जिन जिन लोगों ने आज तक आपकी क्षमताओं के ऊपर शक किया है, उनको जवाब देना है। हर उस व्यक्ति को जवाब देना है जिस व्यक्ति ने जो है वो आपसे कभी कहा है कि आप कुछ कर नहीं सकते हैं।
आपको उनको कर करके दिखाना है और आपको कुछ इस तरीके से अपनी तैयारी जो है उसको अंजाम देना है कि सफलता की कोई गुंजाइश जो है, असफलता की कोई गुंजाइश बचे ही ना, सफलता हर हाल में आपको मिले ही मिले। कुछ इस तरीके से अपना काम करना है। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। आप कहीं पढ़ें, किसी जगह पर पढ़ें, किसी टीचर से पढ़ें, किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ें, यदि मेरे लायक आपको लगे कि मेरे से कोई काम है, कुछ राय लेनी है, जरूर आपका स्वागत है। जिस नंबर पर मैंने आपको बताया, जरूर आप उस पर बात करें। यदि आप मुझसे भी बात करना चाहेंगे, I will be available for that. जरूर आप जो है अपने रास्ते पर, अपनी मंजिल रास्ते पर आगे बढ़ें और मंजिल जो है उसको प्राप्त करें। इन्हीं शब्दों के साथ मैं यहीं पर जो है वो रुकना चाहूँगा। आपको शुभकामनाएं देते हुए पुनः एक बार आपको खूब सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।